अभी हम यहाँ पे क्या देखने वाले हैं, अभी हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि अगर आपने बनाया है तो उसकी शिफ्टिंग कैसे करोगे, क्योंकि ये थोड़ा सा टिपिकल थोड़ा टफ पड़ेगा, तो इसको थोड़ा ध्यान से सुनना, ठीक है। बिल्कुल परफेक्ट नहीं है कि बिल्कुल परफेक्ट बनाओ, मैं मैं थोड़ा सा ये चाहता कि मैं पुट को थोड़ा सा ऊपर खींचता और कॉल को एक पॉइंट ऊपर ले जाता, मैं परफेक्ट ही बनाता हूँ, मैं यहाँ पे बीच में चांस नहीं लेना चाहता। और ऊपर की तरफ उनचास हज़ार, अब ये परफेक्ट बन चुका है। और ये जो मैं अभी कर रहा हूँ, this hit and trial is important. मतलब अभी हम परफेक्ट बिल्कुल स्टेट पे आ गए हैं जहाँ पे हमें आराम से देखने को मिल रहा है कि साइडवेज टू बुलिश भी बन गया है, हमारा प्रॉफिट रेशियो जो हमें चाहिए था वो भी है, और अब हम परफेक्ट एरिया पे खड़े हैं। Hello everyone and welcome back to Theta Gainers again. और आज ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, ठीक है। इसमें थोड़ा सा आपको ना लर्निंग पर्पस ज़्यादा मिलेगा और आप कैसे अपनी हेज्ड पोजीशंस को शिफ्ट कर सकते हो या फिर हेज्ड पोजीशन को एक बायस्ड वे में कैसे बना सकते हो, ठीक है। तो आज हम बेसिकली ये सीखने वाले हैं कि अगर आपके पास एक बायस है, बायस है मतलब कि आपके पास ये बायस है कि मार्केट ऊपर जाने सक, जा सकती है या फिर नीचे जा सकती है या फिर साइडवेज रह सकती है। अगर इन तीनों में से एक भी बायस आपके पास है तो क्या आप अपना Iron Condor बुलिश या बेरिश या फिर ऑब्वियसली साइडवेज मार्केट है तो क्या बना सकते हो उसके बेसिस पे, मार्केट के बेसिस पे। एंड लास्ट में हम ये देखेंगे कि बनाने के बाद अगर उसको आपको शिफ्ट करना हुआ कि आप मार्केट के हिसाब से उसको शिफ्ट कैसे करोगे, ये सारी चीजें हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो लास्ट तक वीडियो को रखना। वीडियो में पांच टॉपिक है सिंपली कि व्हाट इज iron condor, दूसरा बायस्ड Iron Condor कैसा होता है, उसके बाद तीसरा बायस बनाना, बायस क्रिएट करने के बाद एक बायस्ड Iron Condor बनाना, बनाने के बाद उसको मार्केट के साथ शिफ्ट करना, ठीक है। तो ये पांच चीजें आज हम सीखने वाले हैं, तो वीडियो पे बने रहना और लास्ट तक देखना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कि एक Iron Condor होता क्या है। Iron Condor सबसे बेसिक स्ट्रेटजी है देखो अपने मार्केट की, ठीक है। पर इसको बनाते कैसे? Iron condor is nothing but एक स्ट्रैंगल को अगर हेज कर दिया जाए तो एक Iron Condor है, ठीक है। और Iron Condor में हेजिंग की जो डिस्टेंस होती है दैट इज नॉट, मतलब क्या बोलते हैं, उसका कोई बुकिश लैंग्वेज नहीं है कि आप कितना हेज कर सकते हो कितना नहीं कर सकते हो, बट मैं फिर भी अपना रिकमेंडेड वे आपको जरूर बताऊंगा क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी देखो हम स्क्रीन पे देखें अगर, तो Iron Condor में एक आपने कॉल बेचा इस तरफ, एक आपने पुट बेचा बेसिकली इस तरफ, और अगर इन दोनों को हेज कर दो आउट ऑफ द मनी के एक कॉल और एक पुट से, तो समथिंग काइंड ऑफ ऐसा ग्राफ बनता है, ठीक है। और ये बीच में एक लाइन हुई जीरो लाइन बेसिकली, तो ये आपका प्रॉफिट हो जाता है, ये आपका लॉस हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे आपने एक कॉल बेच रखा है, यहाँ पे आपने एक पुट बेच रखा है, और बेसिकली 200, 300 पॉइंट, 500 पॉइंट जहां भी आपको हेज बाई करना है वहां पे आप कर सकते हो। तो Iron Condor का जो पे ऑफ ग्राफ है वो ऐसा दिखता है, ठीक है। तो मैं एक नॉर्मल Iron Condor आपको बना के दिखाता हूँ। यहाँ पे हम स्ट्रेटजी बिल्डर में गए और बिल्डर के अंदर हमने सिर्फ यहाँ पे डायरेक्टली चूज किया banknifty, उसके बाद न्यूट्रल में गए और एक शॉर्ट Iron Condor क्लिक किया, ठीक है। एक्सपायरी कौन सी है, 16 अप्रैल की एक्सपायरी है।
अब देखो अगर यहाँ पे आप क्रिएट करोगे तो आपको नॉर्मली यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि मिड में आपका एक प्रॉफिट है, दोनों साइड में आपका लॉस है। प्रॉफिट कितना है आपका? लगभग फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के आसपास और लॉस आपका लगभग छह हजार रुपए के आसपास है। अब ये कैसे डिफाइन होता है? ये बेसिकली डिस्टेंस की वजह से डिफाइन होता है कि डिस्टेंस क्या है आपका। तो अब यहाँ पे अगर आप डिस्टेंस देखने जाओगे तो आपने फोर्टी एट वन हंड्रेड का पुट बेचा है और फोर्टी सेवन सिक्स हंड्रेड का पुट बाई किया है, मतलब यहाँ पे पाँच सौ पॉइंट का डिफरेंस है। अगर मैं इस डिफरेंस को कम कर दूं, थोड़ा सा चार सौ पॉइंट का कर दूं और नीचे की तरफ जो डिफरेंस है उसको भी चार सौ पॉइंट का कर दूं, तो देखोगे अब आपका यहाँ पे तेरह सौ रुपये प्रॉफिट है और छियालीस सौ लॉस है छह हजार की जगह। तो ऐसे ही करके धीरे धीरे अगर आप शिफ्टिंग करते रहोगे तो धीरे धीरे आपका लॉस कम होता चला जाएगा, बट लॉस के साथ साथ स्लोली स्लोली प्रॉफिट भी कम होता चला जाएगा। तो सिंपली आप इतना समझ लो कि एक बीच का पैरामीटर आपको निकालना पड़ेगा। तो ये तो एक Iron Condor हो गया। बस इस सब में अगर हम बायस्ड की बात करें कि बुलिश Iron Condor या बेरिश Iron Condor कैसे बन सकता है, तो उसके लिए हमें सबसे पहले चार्ट पे जाना पड़ेगा। तो अब ये banknifty का अभी राइट नाउ का डेली चार्ट है, ठीक है। तो अब मैंने देखो आपको कि मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस कैसे करते हैं, क्या करते हैं, सारा कुछ सिखाया है। बट यहाँ पे हम नॉर्मली एक नेकेड आई से देखते हैं कि मार्केट कैसा है। तो अगर इस वक्त अगर आप देखोगे ट्रेंड वाइज जाना चाहोगे तो देखो बिल्कुल एक अप ट्रेंड है, मार्केट हायर हाइज क्रिएट कर रहा है। देखो higher highs higher highs higher highs create हो रहे हैं। तो इस वक्त अगर ओवरऑल डेली बेसिस पे देखें तो मार्केट बुलिश है। तो अब हमें क्या करना होगा, इसमें हमें ये जानना पड़ेगा कि हमें बनाना तो चीज बुलिश है, बट कहाँ से कहाँ तक। तो अब मैं पहले क्या करता हूँ, पहले इसमें हम थोड़े से एरियाज डिफाइन कर लेते हैं। जैसे मैं एरियाज डिफाइन करूं तो मुझे बस ये जानना है कि मार्केट ने breakout कहाँ से किया। तो अगर इस वक्त आप देखो तो मार्केट ने ये डोजी क्रिएट की थी इस जगह पे, और डोजी को बिल्कुल परफेक्टली एक बुलिश कैंडल से ब्रेक किया था, करेक्ट है। तो इसका मतलब यहाँ पे कहीं पे एक सपोर्ट है इस जगह कहीं पे। तो अब थोड़ा सा हम इसको जूम इन करते हैं। जूम इन करना मतलब हो गया पंद्रह मिनट के चार्ट पे चलते हैं। तो अभी हम थोड़े छोटे टाइम फ्रेम पे चलते हैं और देखते हैं क्या ट्रेड कहाँ पे बनी है। तो ये रही देखो डोजी चार तारीख वाली, ये रहा देखो चार तारीख की जो डोजी है ना, बेसिकली ये रही यहाँ और ये रहा इसका लो, और मार्केट की क्लोजिंग है यहाँ पे। तो ये डोजी उसने क्रिएट करी। डोजी को मार्केट ने ऊपर की तरफ breakout किया है इस जगह से। तो अगर सिंपली मैं देखूं तो ये एक हाई क्रिएट हुआ था, मार्केट यहाँ पे रुकी थी और उसके बाद पांच तारीख को साइडवेज जाके मार्केट ने लास्ट लास्ट में पूरा breakout कर दिया था। तो इस एरिया में हमारे पास कहीं पे सपोर्ट है, that is you can say forty eight two hundred. ये यहाँ पे आप देख सकते हो फोर्टी एट टू हंड्रेड। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँ, यहाँ पे एक जोन ड्रॉ, ड्रॉ करता हूँ। ये देखो रेक्टेंगल, ये लो मैंने एक जोन ड्रॉ कर दिया है। यहां से मुझे पता चल रहा है कि मार्केट इस जगह से ऊपर जब तक है तब तक मैं बुलिश हूँ, ठीक है। ऊपर की तरफ अगर मैं देखूं तो मार्केट ने एक लगभग डबल टॉप की तरह यहाँ पे क्रिएट किया है इस एरिया में, और मार्केट अभी इसके बीच में चल रही है। तो सिंपली मार्केट इसके ऊपर बुलिश है, इसके ऊपर तो बुलिश है ही। तो इस वक्त मार्केट साइडवेज टू बुलिश है। तो मुझे अब एक sideways to bullish area create करना है जहां पे फोर्टी एट फोर हंड्रेड से लेके ऊपर की तरफ लगभग फोर्टी नाइन टू हंड्रेड के आसपास का मुझे प्रॉफिट हो, ये ग्रीन एरिया हो बेसिकली, और नीचे की तरफ रेड हो और ऊपर की तरफ रेड हो, लगभग 49, 100, 200 के आसपास, ठीक है। तो इसके लिए मुझे सिंपली कुछ नहीं करना है, मुझे जाके हिट एंड ट्रायल करके एक Iron Condor बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम गए Iron Condor क्रिएट करने के लिए। अभी देखो इसमें क्या है, अगर मैं अभी क्रिएट कर रहा हूँ सेम जो डिफॉल्ट आया है यहाँ पे वो आ रहा है कि मेरा ग्रीन एरिया बेसिकली है 48 100 से, ठीक है। पर हम अगर चार्ट में देखें तो हमें कहाँ से चाहिए, लगभग 48 300 के आसपास से। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिंपली गया ऊपर और मैं कॉल साइड की जो सेलिंग है ना उसको और पास लेके जाता हूँ, ठीक है। अभी देखो 48 200 पे चला गया है। तो यहाँ पे देखो जो डिफॉल्ट में है ना, डिफॉल्ट की जगह मैं सिंपली क्या करना चाहता हूँ कि मैं जो पुट को है थोड़ा ऊपर खींचता हूँ पहले। तो मैं जो पुट की सेलिंग है उसको और ऊपर बेचता हूँ। 48 200 पे बेचा मैंने और ये 300 पे बेचा। तो जहां पे मुझे चाहिए था 300 ये एरिया, वहां पे मैंने पुट को सेल किया, ये रहा। अब देखो यहाँ पे जो ग्रीन एरिया मेनली 48 200 से स्टार्ट हो रहा है और अपर साइड में मुझे कहाँ चाहिए, 49, सॉरी 49 100 के आसपास। चार्ट में देख लेते हैं, अपर साइड 49 या 49 100 है, तो मैं 49 लेता हूँ। तो अपर साइड में जो कॉल है वो मैंने बेच दिया 49, ये देखो तो मेरा ग्रीन एरिया लगभग 49 और थोड़ा उसके ऊपर तक है 49 100 तक। तो मैंने ग्रीन एरिया तो क्रिएट कर लिया कि इस जगह से लेके इस जगह तक मेरा ग्रीन एरिया हो, ठीक है। अब मुझे हेजेस में देखना है मैं क्या करूं। तो जब आप हेज क्रिएट कर रहे हो तो मैं मोस्टली ट्राई करता हूं कि अगर मेरा प्रॉफिट है लगभग 3000 के आसपास, तो जो मेरा लॉस हो ना वो 4-5 से क्रॉस ना, मतलब वन इस टू टू के ऊपर का नहीं बनाना। जैसे अभी यहाँ पे देखोगे तो 2200 का प्रॉफिट है और 5200 का लॉस है, कि वन इस टू टू से ऊपर का है, तो आई डोंट वांट इट। तो मैं क्या करूंगा, जो हेजेस हैं उनको थोड़ा सा कंट्रोल में रखूंगा। तो पहले मैंने पुट साइड का हेज है थोड़ा ऊपर खींचा, तो अब मैं देख रहा हूँ 2000 है और यहाँ पे 4000 का लॉस है। तो अगर आप बनाना चाहो तो आप ये वाला भी क्रिएट कर सकते हो। ये sideways to little bullish है, ठीक है। अब इस जगह पे मैं अगर अपना राय यहाँ पे दूं तो मार्केट में नीचे की तरफ आप लगभग अड़तालीस दो सौ तक सेफ हो, अड़तालीस दो सौ तक सेफ हो। तो मैं इसको थोड़ा और ऊपर खींचूंगा क्योंकि मुझे अड़तालीस दो सौ पे जाना नहीं है। मेरा जो व्यू ये बोलता है कि मार्केट अड़तालीस तीन सौ के ऊपर ही रहेगा या तो साइडवेज रहेगा, तो 200 तक का मुझे नीड ही नहीं है। तो मैं वापस गया और मैंने यहाँ पे जो पुट था अपना उसको अड़तालीस चार सौ पे सेट कर दिया और जो हेज था उसको भी ऊपर खींच लिया। अब देखो 400 पॉइंट का कॉल में यहाँ पे हेज है, 400 पॉइंट दूर, ये दिख रहा है आपको, और 400 पॉइंट का यहाँ पे दूर पुट में हेज है, ठीक है। हेज मतलब जहाँ पे बाइंग है, गैप जो है। अब यहाँ पे एक बार देखते हैं क्या हमारी सेटिंग बिल्कुल बराबर बैठ रही है। देखो मार्केट यहाँ पे है इस जगह पे, तो अगर मैं बोलूं कि मैंने sideways to bullish iron condor बनाया है तो क्या ये ट्रू है? देखो पुट साइड में आपके पास कम एरिया है, बफर, कॉल साइड में आपके पास ज्यादा एरिया है। तो आप देखो वन अगर रेशियो में देखोगे तो वन इज टू लगभग टू पॉइंट फाइव का एरिया है, क्लियर? क्योंकि इस साइड में आप एक एरिया कवर कर रहे हो ग्रीन में, इस तरफ उससे ढाई गुना एरिया कवर कर रहे हो। तो क्या मैं इसको साइडवेज टू बुलिश बोल सकता हूँ? ऑब्वियसली आप इसको साइडवेज टू बुलिश बोल सकते हो, क्योंकि मार्केट अड़तालीस तीन सौ के ऊपर और लगभग उनचास हजार सौ दो सौ तक झेल जाए, तो बेसिकली आपने वो क्रिएट किया है। और मार्केट इस वक्त कहाँ पे खड़ी है? अड़तालीस हजार पाँच सौ के आसपास, मतलब ऊपर की तरफ आप उसको दे रहे हो लगभग पाँच सौ से छह सौ पॉइंट और नीचे की तरफ आप उसको दे रहे हो लगभग सिर्फ दो सौ पॉइंट। तो मतलब वन इस टू थ्री का एरिया कवरेज है यहाँ पे। रिस्क रिवॉर्ड की बात कर लेते हैं तो रिस्क रिवॉर्ड में यहाँ पे आप देखोगे लगभग तेईस सौ रुपए, सेवन परसेंट आपका प्रॉफिट है और यहाँ पे लगभग छत्तीस सौ रुपए का आपका लॉस है। तो जो हम वन इस टू टू बनाना चाहते थे वो भी यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो it's a good good iron condor अगर आप क्रिएशन की बात मुझे यहाँ पे करोगे, ठीक है। इसी की जगह अगर मुझे बेरिश बनाना होता तो मैं क्या करता, मैं सिमिलरली एक साइड मतलब दो सौ पॉइंट अपने कॉल साइड में रखता और लगभग छह सौ पॉइंट अपने पुट साइड में रखता। मैं जस्ट फॉर एग्जांपल बना के दिखाता हूं आपको कि हम इसको कैसे कर सकते हैं। तो मैं पुट को नीचे चार सौ पॉइंट खींचा, चार सौ पॉइंट इस साइड में पुट को और खींचा, इधर कॉल को चार सौ पॉइंट और कॉल के हेज को चार सौ पॉइंट। अब ये देखो यहाँ पे सिमिलर वे में मार्केट कहाँ पे खड़ी है, लगभग अड़तालीस पाँच सौ के आसपास, और आपके कवरेज कहाँ तक है, अड़तालीस सात सौ साढ़े सात सौ तक। तो सिमिलर वे में ये लो बन गया, ये लो। अब देखो अभी हमने बनाया था साइडवेज टू बुलिश। अब आप यहाँ पे देखोगे अगर इस ग्राफ को तो ये साइडवेज टू बेरिश है, मतलब मार्केट में ऊपर की तरफ कम एरिया रखा है आपने, नीचे की तरफ ज्यादा एरिया रखा है। और अगर देखा जाए तो यहाँ पे ये Iron Condor एक वीकली Iron Condor है, तो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा क्या आपके कैपिटल पे कितना गेन और कितना लूज हो रहा है। तो अगर आप देखो तो आपका जो कैपिटल डिप्लॉयड होगा उसके ऊपर आप सात परसेंट कमाने वाले हो, ठीक है। और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट अगर हम इस चीज की देखें कि इसमें प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट क्या है, तो लगभग सेवेंटी परसेंट का पीओपी है यहाँ पे, मतलब सत्तर परसेंट चांसेस हैं कि आप इस ग्रीन एरिया में रहोगे, ठीक है। तो आपने इस रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से अगर आप सही चले और इस चीज को टाइम टू टाइम डिप्लॉय करते रहे अपने प्राइस एक्शन के साथ, मतलब कि अगर मैं देखूं तो मैंने यहाँ पे चार्ट को एनालाइज किया है, मेरा जो एनालिसिस है वो ये बोलता है कि मार्केट यहाँ रहेगी, इसमें रहेगी, ये आपने यहाँ पे ट्रेंड किया है। पर अगर मैं बोलूं कि नहीं, हमें इसको शिफ्ट करना पड़ सकता है, शिफ्ट बोले तो कि मार्केट हो सकता है कि या तो इसके नीचे आ जाए जो हमने नीचे रखा है इसके नीचे चली जाए, या तो हो सकता है कि मार्केट इसके ऊपर चली जाए। तो क्या करोगे आप, ये भी एक क्वेश्चन है। तो हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे शिफ्टिंग कर सकते हैं। शिफ्टिंग बोले तो बेसिकली सेम Iron Condor को टाइम टू टाइम शिफ्ट कर सकते हैं, मतलब कि इस जगह पे शिफ्टिंग कहाँ होनी चाहिए। तो अब मुझे बताओ कि अगर आपका चार्ट है, चार्ट में मार्केट बेसिकली यहाँ और यहाँ के बीच में अगर घूम रही है और टाइम पास कर रही है, क्या आपको किसी भी तरह की शिफ्टिंग करने की नीड है?
I don't think so कि आपको यहाँ पे कोई शिफ्टिंग करनी चाहिए, क्योंकि ये तो आपका डिफाइंड एरिया था। शिफ्टिंग कब स्टार्ट होती है कि मार्केट या तो इसके नीचे जाए या तो इसके ऊपर जाए। क्लियर है? तो मैं एक काम करता हूँ, हम ना इसमें एक सिमुलेशन लगाते हैं, कहीं पीछे चलते हैं और देखते हैं कि हमारे एनालिसिस के अलावा अगर ये कुछ करता तो हम क्या कर सकते थे, ठीक है। तो एक काम करते हैं, हम पिछले एक्सपायरी पे चलते हैं। तो पिछले एक्सपायरी कब थी, let me सी। अभी हम यहाँ पे क्या देखने वाले हैं, अभी हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि अगर आपने बनाया है तो उसकी शिफ्टिंग कैसे करोगे, क्योंकि ये थोड़ा सा टिपिकल, थोड़ा टफ पड़ेगा, तो इसको थोड़ा ध्यान से सुनना, ठीक है। मैं क्या ट्राई कर रहा हूँ कि मैं लगभग तीन तारीख को ट्रेड बना रहा हूँ। ये तीन तारीख दिख रही है आपको, तीन तारीख को ट्रेड बना रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे साइडवेज एरिया है और नीचे की तरफ यहाँ पे सपोर्ट एरिया है, क्योंकि मार्केट ने यहाँ से breakout किया था। तो एक sideways to bullish iron condor बनाना चाहता हूँ। नीचे की तरफ मैं रखूंगा सिर्फ सौ पॉइंट के आसपास, ऊपर की तरफ यहाँ पे रखूंगा मैं ज्यादा पॉइंटर्स, ठीक है। और क्रिएट कब करूंगा मैं, तीन तारीख के आसपास। और उसके बाद देखो यहाँ पे breakout हो गया है और हम दस तारीख की एक्सपायरी लेंगे जिसमें मार्केट ऊपर को ही गई है। तो मैं बस आपको ये दिखाऊंगा कि आप इसको शिफ्ट कैसे कर सकते थे time to time basis, okay. तो ये डिलीट, यहाँ पे तीन तारीख पे जाते हैं, ठीक है। मैं डेट पे गया तीन अप्रैल, ठीक है। तीन अप्रैल का नौ बजे तो नहीं, बट हम ट्राई करते हैं तीन बजे के आसपास, ठीक है। तीन बज के दस मिनट पे हमने क्रिएट करना है, ठीक है। और ये मैंने लिया दस अप्रैल की एक्सपायरी, नॉट तीन अप्रैल की, ठीक है। अब मुझे सिर्फ इतना चाहिए था कि मार्केट में मेरा सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ है। तो देखो रेजिस्टेंस जो एरिया है वो है सैंतालीस आठ सौ के आसपास। तो मैं सीधे जाऊंगा और लगभग सैंतालीस आठ सौ का जो मेरा कॉल है उसको मैंने सेल कर देना है, ठीक है। लॉट साइज यहाँ पे आप कुछ भी रख सकते हो, बट मैं वन लॉट से आपको समझाना चाहता हूँ। और जो मेरा पुट साइड का एरिया है, पुट साइड में मैं सपोर्ट देना चाहता हूँ लगभग सैंतालीस हज़ार के आसपास। तो ये मैं गया और सैंतालीस हज़ार वाला जो पुट है उसको मैंने सेल कर दिया। तो समथिंग लाइक this, ऐसा कुछ बना, ठीक है। पर क्या ये बुलिश है? नहीं। यहाँ पे नीचे की तरफ आप देखोगे तो नीचे की तरफ बहुत दूर तक सपोर्ट है। तो अब मैं क्या करूंगा कि इनको रोल करूंगा थोड़ा सा ऊपर की तरफ। मुझे तो sideways to bullish create करना है। तो मैं गया, मैंने कहा क्या बेच रखा है, सैंतालीस हज़ार। तो मैंने इसको हटाया यहाँ से, रिमूव, और थोड़ा सा ऊपर की तरफ आया, सैंतालीस तीन सौ पे सेल मारा और कॉल को इस जगह से हटाया और थोड़ा दूर ले गया। वन इस टू थ्री, आप समझ रहे हो ना, दो सौ पॉइंट छः सौ पॉइंट। तो ये मैं गया लगभग अड़तालीस हज़ार पे। अभी भी, अभी देखो अभी भी ये सेंटर में बन रहा है। ये मैं वापस से रिमूव कर रहा हूँ, इसको लेके जा रहा हूँ मैं लगभग अड़तालीस तीन सौ पे। क्लियर है? बिल्कुल परफेक्ट बन चुका है यहाँ पे, ऑलमोस्ट परफेक्ट है, ठीक है। अब हमें इसकी हेजेस डिसाइड करनी है। तो हेजेस तो आप देखो सिंपल रखो चार सौ पॉइंट दूर, तो सैंतालीस तीन सौ से चार सौ पॉइंट दूर गए तो छियालीस नौ सौ का बाई मारा मैंने, और नाइन इधर की तरफ भी अड़तालीस तीन सौ था तो यहाँ पे सात सौ का बाई मारा मैंने। <clears throat> ये देखो क्या बिल्कुल सही बना है या नहीं। तेईस सौ का प्रॉफिट और छत्तीस सौ का लॉस बिल्कुल परफेक्टली यहाँ पे दिख रहा है हमें। वन इस टू टू का आर आर हमने क्रॉस नहीं किया है, पीओपी इस वक्त छियासठ परसेंट के आसपास है, नेट क्रेडिट हमारा इतना है। और अगर हम मतलब सब कुछ परफेक्ट बन गया है यहाँ पे। अब हमें क्या करना है सिंपली, अब यहाँ पे आपको सिर्फ इसकी शिफ्टिंग करनी है। शिफ्टिंग करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे वन बाई वन हम डे निकालते हैं। तो देखो मैंने नेक्स्ट डे स्टार्ट कर रहा हूँ, हमें कब तक कुछ नहीं करना, जब तक मार्केट अड़तालीस दो सौ पचहत्तर के नीचे है, ठीक है। तो पहले यहाँ पे आते हैं चार्ट में। अब देखो चार्ट में हमें बस क्या करना है, ब्रेकआउट्स देख रहे हैं। तो देखो पहली बात तो यहाँ से मार्केट अड़ता सैंतालीस हजार सात सौ के ऊपर जाएगी तभी मैं कुछ सोचूंगा, क्योंकि इसके ऊपर मेरा रेजिस्टेंस था। तो यहाँ पे मैं एक लाइन खींच देता हूँ, ये रहा। मैंने क्या ट्रेड बनाई है कि मार्केट अगर इसके इसके बीच में रहेगा तो मैं कुछ भी नहीं करूंगा, ठीक है। मार्केट अगले ही दिन इस एरिया से ऊपर खुल जाती है और उसकी क्लोजिंग हो रही है कहाँ पे, ऑलमोस्ट इस जगह पे, ठीक है। तो चलो हम यहाँ पे चलते हैं। मैं क्या करूँगा, नेक्स्ट डे करता हूँ इसमें, तो बेसिकली डे चेंज करके ये लो, मैंने नेक्स्ट डे कर दिया। नेक्स्ट डे में देखो मार्केट इस जगह पे डायरेक्टली आ गई है। आपका अभी इस वक्त जो पीएनएल है लगभग पचास रुपए के आसपास है पर लॉट, कुछ भी चेंजेस नहीं हुए और मार्केट हमारे चार्ट से ऊपर चली गई है, जो हमारा रेजिस्टेंस था उसके ऊपर चली गई और मार्केट ने नया सपोर्ट क्रिएट कर दिया है। मैं प्राइस एक्शन के बेसिस पे आपको दिखा रहा हूँ कि इसको कैसे हैंडल करना है। ये अब आपका जो रेजिस्टेंस था वो यहाँ पे आपका सपोर्ट बन चुका है। अब आपके पास क्या ऊपर रेजिस्टेंस है? नो, ठीक है, आपके पास रेजिस्टेंस नहीं है। सिर्फ इतनी सी बात है कि ये एक हाई एरिया था जिसको मार्केट क्रॉस करेगा तब आपको शिफ्टिंग करनी चाहिए, ठीक है। अगले दिन मार्केट क्या किया, खुला, यहाँ पे साइडवेज लिया और उसके बाद ऊपर को क्रॉस किया, ठीक है। तो पहले हम अगले दिन के यहाँ पे इस जगह पे पहुंचे हुए हैं, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ अपने पुट को ऊपर की तरफ खींच के लाना है, सिंपल है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जो सपोर्ट एरिया है यहाँ पे शिफ्ट हो गया है हमारा इस जगह पे, तो सैंतालीस हजार सात सौ के आसपास हमारा सपोर्ट एरिया शिफ्ट हो चुका है। तो मैं कुछ नहीं करूंगा, ये डिलीट किया और जो पुट मैंने पहले कहाँ बेचा था नीचे की तरफ, अब मैं उसको सैंतालीस हजार सात सौ पे बुक करूंगा। तो मुझे पहले अपना जो पुट सेल है उसको बुक करना है। पुट सेल कहाँ गया, ये रहा मेरे पास, इसको मैंने बुक करना है, ठीक है। तो ये मैंने किया एग्जिट, ठीक है। एग्जिट में मैंने बारह सौ छिहत्तर रुपये बुक कर लिए हैं। अब मुझे इसका हेज भी बुक करना पड़ेगा, ये रहा। अब मैं नया यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, सैंतालीस हजार, क्या है सपोर्ट हमारा, सैंतालीस हजार सात सौ। मैं गया, मैंने सैंतालीस हजार सात सौ बेच देना है पुट, ये रहा सेल, ठीक है। और इसमें हेज लगभग चार सौ पॉइंट दूर, ये रहा बाई। अब आप चार्ट को देखो, चार्ट में कुछ भी आपको दिख रहा है यहाँ पे, बिल्कुल भी कोई चेंजेस करने की नीड नहीं है। अब आपका प्रॉफिट यहाँ पे हो चुका है इकतीस सौ रुपए के आसपास, आपका लॉस अट्ठाईस सौ। अब आप यहाँ पे उल्टा हो चुका है, लगभग प्रॉफिट ज्यादा है लॉस से इस वक्त, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखने चलते हैं कि क्या हमारा जो रेजिस्टेंस है उसको भी हमें अभी शिफ्ट करने की नीड है। अभी शिफ्ट करने की नीड नहीं है क्योंकि यहाँ पे अभी भी हम सेंटर में बने हुए हैं। अब मार्केट यहाँ पे साइडवेज दिख रही है, बट क्या बुलिश क्रिएशन हो रहा है यहाँ पे? बुलिश क्रिएशन नहीं है। पर मैं, अ, जो Iron Condor है उसमें हमेशा ट्राई ये करता हूँ कि ज़्यादा छेड़खानी मैं तब करूँ जब मुझे परेशानी हो रही हो, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, जब तक हमारा कॉल का एंड पॉइंट नहीं आएगा, एंड पॉइंट मतलब ये सेलिंग पॉइंट, तब तक हम पुट को शिफ्ट करेंगे। बट मार्केट अगर इसके ऊपर जाती है तो फिर हम पहले पुट शिफ्ट और फिर कॉल को भी दूर ले जाएंगे, क्योंकि हमें Iron Condor में ही रहना है, हमें आयरन फ्लाई नहीं बनानी है। This video is for iron condor shifting, okay. तो अभी इस वक्त मार्केट में ऐसा कुछ भी नहीं है कि हमारा अड़तालीस हजार तीन सौ टूटे। तो मैं सिंप्लीफिकेशन के लिए क्या करूंगा, कि 48,300 पे एक लाइन खींचूंगा, जो कि जोन यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएटेड है, आप देख सकते हो इस जगह पे। ये कब ब्रेक हुआ? ये ब्रेक हुआ 5 तारीख को लगभग 3 बजे के आसपास, ठीक है। अब हम सीधे चलते हैं, ये 3:10 हो रहे हैं, तो ये मैंने डे एक आगे कर दिया 5 तारीख को। अब देखो मार्केट सीधे यहाँ पे ऊपर चली गई। तो अब हमें सबसे पहले क्या करना है, पुट को बुक करना है, सपोर्ट को ऊपर लाना है, क्योंकि अब सपोर्ट नया बन चुका है, और अपने कॉल को भी दूर ले जाना है, याद रखना। तो सबसे पहले यहाँ पे पुट देखते हैं, पुट में प्रॉफिट चल रहा होगा, ये रहा पुट, ये पुट बुक किया, ठीक है, पुट का हेज बुक किया पहले। अब पुट को वहां लेके जाना है जहां पे हमें सपोर्ट फील हो रहा हो, ठीक है। तो इस वक्त मुझे पुट का अगर सपोर्ट में देखूं सेफ्टी के हिसाब से, तो मुझे फील होगा इस जगह पे, क्योंकि मार्केट ने इस एरिया में साइडवेज प्ले किया, प्ले किया, प्ले किया, ऊपर गया, सपोर्ट लिया और यहाँ से ब्रेक किया। तो अब ये एरिया जो है ना, ये एरिया वो एक सपोर्ट एरिया है और मार्केट ने ब्रेक किया। तो 48,100 के आसपास पुट होना चाहिए। तो मैंने ये डिलीट किया, यहाँ से वापस गया और अब 48,000 या 48,100 का पुट बेचूंगा मैं। तो मैंने ये सेल मारा और लगभग 400 पॉइंट दूर, मतलब हो गया ये 700, ये बाई मारा। तो मैंने पुट की शिफ्टिंग तो कर दी यहाँ पे देखो, ठीक है, पर मुझे कॉल को भी दूर लेके जाना है क्योंकि मार्केट हमारा मेन एरिया क्रॉस कर चुका है। तो अब कॉल को हम दूर ले जाने के लिए क्या कर सकते हैं, तो ऊपर की तरफ क्या आपको कहीं रेजिस्टेंस दिख रहा है? रेजिस्टेंस नहीं दिख रहा है क्योंकि मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे, कोई रेजिस्टेंस आपके पास नहीं है मान लो। तो आप क्या कर सकते हो, आप कॉल को पुट की बराबरी का रख सकते हो। आप समझो मेरी बात को। अभी आपका जो कॉल है उसकी प्राइसिंग आप देखोगे यहाँ पे चार सौ रुपए के आसपास चल रही है और आपने जो पुट बेचा है वो डेढ़ सौ रुपए के आसपास का है। तो अब सिंपली हम क्या करने वाले हैं, अब पहले हम कॉल को निकालते हैं, कॉल का सेल और कॉल का हेज दोनों निकाल दिए हैं। और हमारे पास पुट कौन से हैं, डेढ़ सौ का सेल पुट है। तो मैं जाऊंगा कॉल पे और डेढ़ सौ का सेल कॉल कर दूंगा, ये रहा। और इससे चार सौ पॉइंट दूर, मतलब एक दो तीन चार, यहाँ पे बाइंग कर दूंगा। ये देखो अब हम इस जगह पे आ गए। अब मुझे बताओ यहाँ पे अभी क्या आपका कोई एसएल वेसल कुछ हिट हो गया? कुछ भी ऐसा नहीं हुआ, अभी आप सिर्फ यहाँ पे कंट्रोल कर रहे हो गेम को। तो यहाँ पे आपको लगभग 925 का लॉस चल रहा है, सत्रह सौ रुपए का मैक्स प्रॉफिट बचा है और 4300 का आपको लॉस बचा है। क्या ये हमारे वन इस टू टू को फुलफिल कर रहा है? सोलह दूनी लगभग हमारे पास बत्तीस सौ का ही लॉस होना चाहिए था, ये नहीं होना चाहिए था। तो अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ट्रेड को हिलाएंगे। ट्रेड को हिलाएंगे मतलब अपना जो सेल है कॉल वाला उसको मैंने रिमूव किया, यहाँ से बाई को भी रिमूव किया, और जो हम, अ, कहाँ पे गए थे, डेढ़ सौ पे बेचा था, मैं उसको थोड़ा और महंगा बेचने का ट्राई करता हूँ, ठीक है। और 400 पॉइंट दूर तो आठ चार बारह बाई। क्या अभी हमारा फुलफिल हो रहा है? 2000 और 4000, ऑलमोस्ट वन इस टू टू के आसपास है, ये फुलफिल हो गया है, ठीक है। अब चलो हम क्या करते हैं, अगले दिन के फिर डे एंड पे चलते हैं, 8 तारीख को। 8 तारीख को आप देखोगे आपका लॉस जो 1000 रुपए का था वो कम हो गया है, मैक्स प्रॉफिट मैक्स लॉस वहीं पे है। अब मार्केट में क्या चेंजेस आए, तो 8 तारीख के डे एंड पे देख लेते हैं। 8 तारीख ये रहा, इसका डे एंड डे एंड ये खत्म हो गया।
ठीक है। अभी सिंपली क्या कर सकते हैं हम, सिंपली हम देखो मार्केट ऊपर आ चुकी है, सपोर्ट एरिया क्रिएट हो चुका है 48,300 के आसपास, 48,300 पे सपोर्ट एरिया है। हम अपना पुट लेग देखते हैं कहाँ पे है, पुट का लेग ये 4800 पे है, तो हम सिंपली 48,300 पे अपने पुट को शिफ्ट कर सकते हैं इस वक्त। तो ये मैंने हटाया, ये पुट हटाया और पुट को 48,300 पे शिफ्ट किया, सेल और 47,900 का बाई। ये पुट साइड से मैंने शिफ्टिंग कर दी और ये यहाँ पे बिल्कुल 2300 का प्रॉफिट और 3600 का लॉस एकदम परफेक्शन पे आ चुका है, कुछ भी चेंजेस करने की नीड नहीं है। अब नया चेंज वैसे कब आएगा, या तो आएगा कि मार्केट 48,800 को क्रॉस कर जाए, मतलब कि मार्केट 48,800 मतलब ये एरिया क्रॉस कर जाए। मैं दोनों लाइनों को यहाँ रख देता हूँ, जो कि उसने अगले दिन ही कर देना है क्रॉस, ठीक है। तो हम अगले दिन चलते हैं, इसको क्रॉस करते टाइम हमें चेंजेस करने पड़ेंगे, पुट को ऊपर खींचना पड़ेगा, कॉल को ऊपर ले जाना पड़ेगा, ठीक है, ओके। तो अभी के लिए यहाँ पे अगर हम सुबह सुबह देखें तो कुछ नहीं हो रहा है, लगभग दस बज के तीस मिनट में मार्केट ने अड़तालीस आठ सौ को ऊपर क्रॉस कर दिया है। I know ये थोड़ा सा टफ जा रहा होगा, धीमे धीमे देखना, हो सकता है मार्केट में ट्रेड को वापस से देखना, ये जो मैंने वीडियो बनाया इसको दो बार देखना, तीन बार देखना, आपको समझ आएगा कि हमें शिफ्टिंग क्यों, ये पोजिशनल ट्रेड है, वीकली ट्रेड है, intraday ट्रेड नहीं है, तो हमें इसको शिफ्टिंग करनी पड़ सकती है। तो अब हम चलते हैं दस बज के तीस मिनट पे, क्यों? क्योंकि मार्केट ने क्रॉस किया दस तीस, दो घंटे आगे कर रहा हूँ, दस छप्पन हो गया है, पंद्रह मिनट पीछे कर रहा हूँ और पाँच मिनट पीछे और पाँच मिनट पीछे। ये देखो दस तीस पे जस्ट उसने क्रॉस किया है। तो पहले मैं क्या करूंगा, पहले मैं पुट को क्लोज करूंगा, ये रहा पुट, पुट कहाँ गया, पुट ये रहा, इसको क्लोज किया और ये पुट का हेज क्लोज किया। अब हमें सबसे पहले पुट लेना है सपोर्ट एरिया में, तो मार्केट यहाँ अगर इसको क्रॉस कर गई है तो जो पुट का सपोर्ट एरिया है वो यहाँ खिसक के आ जाएगा इस जगह पे। क्यों? क्योंकि मार्केट ऊपर का हेज क्रॉस कर चुकी है और हम शिफ्ट करते जा रहे हैं। पहले हमारा सपोर्ट यहाँ था, फिर मार्केट ने ऊपर ब्रेक किया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गई, फिर यहाँ सपोर्ट लिया, फिर साइडवेज गई, फिर ऊपर गई, यहाँ सपोर्ट लिया और वापस से ऊपर चली गई। तो हमारे पास एक सपोर्ट है बिल्कुल रिसेंट यहाँ पे, एक यहाँ पे। तो एज पर द सेफ्टी हम अड़तालीस पाँच सौ पे शिफ्ट करेंगे, ठीक है। ये मैंने हटाया यहाँ से, अड़तालीस पाँच सौ पे चलते हैं, ये रहा अड़तालीस पाँच सौ के पुट को मैंने यहाँ पे बेचा, ठीक है, और लगभग अड़तालीस सौ को बाई किया हेज, चार सौ पॉइंट दूर। ये हमने कर दिया पहला काम पुट साइड से, ठीक है। पर क्या हमने कॉल को आगे खींचा, तो कॉल को आगे खींचने के लिए हमें पहले कॉल को काटना पड़ेगा। तो कॉल कहाँ गया हमारा, ये रहा, कॉल कट, कॉल कट, ठीक है। अब ऊपर की तरफ हमारा जो मार्केट है ऊपर तो खुला हुआ है, तो हम सिंपली क्या करेंगे, पुट को लेके आएंगे, मतलब कॉल को लेके आएंगे पुट के एरिया में। क्या बेचा हुआ है हमने, लगभग सत्तर रुपए के आसपास। तो सत्तर रुपए का पुट कहाँ मिलेगा, ये रहा सेल, सॉरी कॉल सेल, और अड़तालीस उनचास दो सौ है तो उनचास छः सौ बाई। अब यहाँ पे अगला क्या चेक करना है, क्या हम वन इस टू टू में बन रहे हैं, वन इस टू टू में नहीं बन रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। तो हमें सिंपली क्या करना पड़ेगा, दोनों को थोड़ा महंगा करना पड़ेगा।
तो अब हम चलते हैं कि पहले पुट को ऊपर खींचते हैं। तो यहाँ पे हमने पुट कहाँ गया, पुट को हटा दिया, पुट जो लिया था ये मैंने हटाया, ये हटाया, और मैं पुट को इसकी जगह क्या कर रहा हूँ, महंगा पुट लेके आ रहा हूँ जो कि अभी अड़सठ रुपये का था। अब हम ऊपर की तरफ बुलिश है तो मैंने पुट को लिया पहले उनचास, एक ऊपर शिफ्ट किया और ये 200 पे बाई किया। क्या इससे काम बन रहा है? वन इस टू टू बन रहा है, हज़ार और पाँच हज़ार नहीं, ये वन इस टू फाइव है। अब हम थोड़ा सा कॉल के साथ करके देख लेते हैं। रिमूव, ये रिमूव, कॉल जो हमारा सत्तर का था उसको नाइन्टी टू का बेचते हैं और पाँच सौ का बाई करते हैं। चेक करते हैं, तेरह दूनी छब्बीस, अभी भी काम नहीं बन रहा, मतलब और महंगा करना पड़ेगा। तो ये सेल रिमूव किया, ये बाई रिमूव किया, एक सौ सत्ताईस का सेल और लगभग चार सौ का बाई। यहाँ पे काम बन रहा है सत्रह बयालीस, नहीं पुट को ऊपर लाना पड़ेगा, ठीक है। ये हटाया रिमूव, ये हटाया रिमूव। पुट को हम बेचने जा रहे हैं एक सौ सोलह रुपये का सेल और सात और तीन चार बाई। अब देखते हैं यहाँ पे देखो बिल्कुल एग्जैक्ट डिट्टो दो हज़ार और चार हज़ार, वन इस टू टू पे हम अगेन आ चुके हैं। ये जो डबल शिफ्टिंग वाला गेम है वहाँ पे वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है, सबसे इंपॉर्टेंट वही है एक्चुअली, ठीक है। तो अब चलते हैं आगे। अब मैं एंड ऑफ द डे ले चलता हूँ और थोड़ा सा पाँच मिनट पीछे कर लेते हैं हम। एंड ऑफ द डे में पंद्रह मिनट आगे, सॉरी पाँच मिनट पीछे, पाँच मिनट पीछे, तीन बज के नौ मिनट दस मिनट, ठीक है। ये देखो नौ तारीख को तीन बज के दस मिनट में आपको तीन सौ चालीस का लॉस है, यहाँ पे दो छियालीस का प्रॉफिट है और चार हज़ार का लॉस है। इस वक्त मार्केट हमारे पुट के बिल्कुल एज पे खड़ी हुई है, पुट के एज पे खड़ी हुई है। तो बेसिकली हमें यहाँ पे क्या देखना पड़ेगा कि इस जगह पे मार्केट आ चुकी है, यहाँ पे बिल्कुल एज पे आ चुकी है। नौ तारीख, नौ तारीख कहाँ गई, ये रही मार्केट, गिरी ऊपर गई और यहाँ पे इस जगह पे खड़ी है और लगभग अड़तालीस छः सौ के आसपास हमारा पुट है। कहाँ पे देख लेते हैं, अड़तालीस सात सौ पे हमारा पुट है, मतलब ये हमारा पुट है इस जगह पे, ठीक है। यहीं पे मार्केट खड़ी हुई है और हमारा जो कॉल है कहाँ पे है, जो सेल कॉल है हमारा उनचास हजार पे, तो हमारा जो कॉल है वो खड़ा है उनचास हजार पे, इस जगह पे हमारा कॉल है। तो बेसिकली ये रहा आपका पुट और ये रहा आपका कॉल इस वक्त, और मार्केट खड़ी है यहाँ पे, ठीक है, इस जगह पे। तो सिंपल सी बात यहाँ पे है कि हमें थोड़ा सा पुट को खींचना पड़ेगा, थोड़ा सा कॉल को नीचे लाना पड़ेगा और हमें वन इस टू टू का गेम फिर से बनाना पड़ेगा, क्योंकि हम एजेस पे छोड़ नहीं सकते, क्योंकि एजेस पे हमें चेंज करना है, वो हमारी एक क्या बोलते हैं प्रॉब्लम है, हम छोड़ नहीं सकते उसको खाली। तो हमने यहाँ पे इसको क्रिएट किया था। अब मैं सिंपली डायरेक्टली जा रहा हूँ, पहले पुट साइड को थोड़ा सा नीचे खींचना है, तो कॉल को पहले बुक करते हैं, कॉल नीचे खींचेंगे, कॉल बुक किया, ये कॉल बुक किया, कॉल को नीचे खींचते हैं, उनचास पे थे हम, हम लेके गए अड़तालीस आठ सौ के आसपास सेल, ठीक है, और हमने जो बाई किया आठ चार बारह उनचास दो सौ का बाई। अभी क्या हुआ, अभी देखो अभी भी एज पे है, कॉल में आ, है हमारे पास, और अभी हमारे पास अट्ठाईस सौ का प्रॉफिट और इकतीस सौ का लॉस है। हम क्या करेंगे, सिंपली पुट को खाली करेंगे पहले। तो पुट कहाँ गया, पुट पुट ये गया पुट इधर और ये गया पुट का हेज, ठीक है। अब हमें पुट क्या चाहिए, पुट हमें इसके नीचे वाले सपोर्ट पे जाना चाहिए। तो इसके नीचे का सपोर्ट समथिंग लाइक अड़तालीस पाँच सौ के आसपास था, तो हम चलते हैं अड़तालीस पाँच सौ पे, ये रहा पुट को यहाँ पे सेल किया और अड़तालीस सौ का बाई किया। अब हमें देखना है कि क्या हमारा रिस्क रिवार्ड फुलफिल हो रहा है। अब रिस्क रिवार्ड फुलफिल में आप देखोगे चार हज़ार का लॉस है, दो हज़ार का प्रॉफिट है, तीन सौ चालीस का लॉस चल रहा है, बिल्कुल one is to two create हुआ है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। हम हर तरीके से अभी यहाँ पे परफेक्ट बन चुके हैं। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस की बात करें कहाँ पे है, लगभग उनचास हज़ार के आसपास है। क्या हम सही जगह पे हैं? अड़तालीस आठ सौ, अड़तालीस नौ सौ तक हमारा कंट्रोल है। नीचे की तरफ हमारा कंट्रोल है लगभग अड़तालीस चार सौ तक। हम यहाँ देखें अड़तालीस चार सौ का है, अड़तालीस चार सौ इस जगह पे है, तो दैट इज लगभग लगभग फाइन। कॉल को चाहो तो आप थोड़ा सा ऊपर खींच सकते हो, दैट इज डिपेंडेंट, ठीक है। तो अब इसमें ये बिल्कुल परफेक्ट नहीं है कि बिल्कुल परफेक्ट बनाओ, मैं, मैं थोड़ा सा ये चाहता कि मैं पुट को थोड़ा सा ऊपर खींचता और कॉल को एक पॉइंट ऊपर ले आता, मैं परफेक्ट ही बनाता हूँ, मैं यहाँ पे बीच में चांस नहीं लेना चाहता। तो ये मैंने पुट को ऊपर खींचा और ये जो बाई का ये था इसको हटाया और बाई को भी ऊपर खींचा, ठीक है। ये देखो अब ये सेंटर में आया है, यहाँ पे पुट की तरफ भी लगभग अड़तालीस साढ़े चार सौ तक का सपोर्ट है और यहाँ पे लगभग उनचास नौ सौ पचास तक का सपोर्ट है। अब मैं यहाँ पे सेटिस्फाइड हूँ, ये मुझे ठीक लग रहा है। यहाँ पे सेफ्टी चाहिए अगर आपको तो यहाँ से कॉल थोड़ा सा आउट ले जा सकते हो, बस कॉल को थोड़ा सा आउट मतलब इसकी जगह पे ये कॉल सेल कर सकते हो अड़तालीस नौ सौ का और नौ चार तेरह ये बाई। अब आप देखोगे छब्बीस सौ का प्रॉफिट है, तैंतीस सौ का लॉस है और इस जगह पे आप ऑलमोस्ट ऊपर की तरफ उनचास हज़ार तक सेफ हो, नीचे की तरफ अड़तालीस चार सौ पचास तक। क्या ये फाइन है? अड़तालीस चार सौ पचास ओके, हम सपोर्ट के ऊपर हैं और ऊपर की तरफ उनचास हज़ार। अब ये परफेक्ट बन चुका है। और ये जो मैं अभी कर रहा हूँ, this hit and trial is important, ये आपको सोच के करना है, आपको करना है प्राइस एक्शन के बेसिस पे, ठीक है। आपको लग रहा होगा कि अरे यार इतने चेंजेस क्या है, क्या करना है, बट दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये बहुत जरूरी है आपको मार्केट के साथ मूव करते रहना, ओके। तो अब हम फिर से चलो आगे चलते हैं, एक दिन आगे लेके जाते हैं दस तारीख। दस तारीख को लगभग तीन बजे के आसपास, यहाँ पे तीन बज रहे हैं, तीन बज के दस मिनट, ये रहा आपका जो बिल्कुल लास्ट में मार्केट चल रहा है तीन दस पे। तो अभी हम देख लेते हैं क्या चेंजेस हमारे हिसाब से हुए हैं या नहीं। मार्केट बीचों बीच खुलती है और पूरा साइडवेज चल रही है बिल्कुल लास्ट लास्ट तक। तो हम यहाँ पे गए और थोड़ा सा पीछे चल के देखते हैं मार्केट में क्या हुआ है। सुबह सुबह नौ बीस, नौ बीस पे सुबह हमने देखा कि छः सौ रुपये पर लॉट का प्रॉफिट है, नथिंग एल्स, कोई मूवमेंट नहीं है यहाँ पे, ठीक है। मार्केट ऊपर खुली है और पूरा साइडवेज ही चल रहा है। थोड़ा सा और पंद्रह मिनट आगे करते हैं, कुछ भी नहीं है। तीस मिनट आगे किया, अभी हमें लगभग हज़ार रुपये पर लॉट मिल रहे हैं, और आगे किया, लगभग अभी भी हज़ार रुपये पर लॉट ही मिल रहे हैं, और आगे किया। ये देखो मार्केट में क्या हुआ कि ये हम एज पे इस जगह पे आए, कितना बज रहा है ये, दस बज के पचास मिनट पे हम अपने अपर साइड के एज पे आ गए। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम बेसिकली पुट को ऊपर खींचते हैं और कॉल को थोड़ी सी जगह देते हैं फ्रॉम दिस प्लेस। तो हम पहले पुट को ऊपर खींचेंगे, ठीक है। ये बुक किया, ये बुक किया, हमने बुक किया अड़तालीस छः सौ। अब पुट को ऊपर खींचने के लिए आप क्या करोगे, मार्केट देखो सिंपली ऊपर की तरफ को जा रही है। हमारा सपोर्ट एक्चुअली में इस एरिया में था, यहाँ पे जहाँ से हम पहले पीछे आए थे, तो लगभग अड़तालीस छः सौ, अड़तालीस सात सौ के आसपास हमारा पुट है। तो हमें यहाँ पे अड़तालीस छः सौ, अड़तालीस सात सौ इस एरिया में सेलिंग करनी पड़ेगी, अड़तालीस सात सौ के आसपास और अड़तालीस तीन सौ को बाई। तो ये हमने ओनली पुट में कुछ चेंजेस किए हैं। पुट में चेंजेस हुए, क्या हमारा जो कॉल साइड है अभी सेफ हुआ? नहीं, तो हमें कॉल साइड में जाना पड़ेगा और कॉल साइड को बुक करना पड़ेगा पहले। तो कॉल साइड कहाँ गया, ये गया और ये गया, बुक कर लिया हमने कॉल साइड को सिंपली। अब कॉल साइड में, में हम रेजिस्टेंस तो दिख नहीं रहा, तो हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे पुट के बराबरी का बेच सकते हैं। तो पुट हमने कौन से बेचे हैं, लगभग पैंतीस, पैंतीस छत्तीस रुपए का पुट है। तो हम यहाँ पे ये सेल किया और उनचास सौ और उनचास पाँच सौ को बाई कर लिया। अब हम ऊपर चल के देखते हैं, पहले तो हमारा वन इस टू टू का आर आर बनना चाहिए, क्या बन रहा है? वन इस टू टू का बिल्कुल नहीं बन रहा है, यहाँ पे वन इस टू टू नहीं लग रहा है मुझे, यहाँ पे ये one is to two point seven है। तो हमें थोड़ी सी ये देखनी पड़ेगी कि मार्केट का व्यू क्या है। हमारा मार्केट का हमारा व्यू साइडवेज टू बुलिश है ऑब्वियसली, क्योंकि मार्केट यहाँ पे इस जगह पे खड़ी हुई है। तो हम क्या कर सकते हैं, पुट को थोड़ा और ऊपर खींच सकते हैं। तो पुट का मैंने जो सेल था उसको रिमूव किया और, और ऊपर किया, उसके बाद जो पुट का बाई है उसको रिमूव किया और उसको भी एक पॉइंट ऊपर किया। अब देखते हैं क्या बना हमारा, तेईस सौ का प्रॉफिट और लगभग छत्तीस सौ का यहाँ पे लॉस है और one is to one point five बन गया। मतलब अभी हम परफेक्ट बिल्कुल स्टेट पे आ गए हैं जहाँ पे हमें आराम से देखने को मिल रहा है कि साइडवेज टू बुलिश भी बन गया है, हमारा प्रॉफिट रेशियो जो हमें चाहिए था वो भी है, और अब हम परफेक्ट एरिया पे खड़े हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे चलते हैं दो घंटे और आगे, कुछ भी नहीं है अभी, एज पे नहीं आया है, और तीस मिनट आगे चलते हैं, अभी कुछ भी नहीं है, अभी कुछ भी नहीं है, अभी कुछ भी नहीं है, दो पचास, बस देखो दो पचास में ऑलमोस्ट आप अपना प्रॉफिट हिट कर चुके हो, आपको कुछ भी नीड नहीं थी, पूरा का पूरा आपको यहाँ पे डिके मिल चुका है और आपको एक भी बार कोई भी एसएल देखने की नीड नहीं पड़ी। आप 900 के लॉस तक पहुंचे थे, उससे ज़्यादा नहीं। और एंड हो चुका है वैसे मार्केट, ये लो पाँच मिनट पंद्रह मिनट, तीन दस हो चुके हैं, तीन पंद्रह पे कट, तीन पंद्रह पे देखो आपको तेईस सौ पचासी रुपये मिल रहे हैं फॉर अ लॉट, ठीक है, फॉर पर लॉट। अब यहाँ पे देखो मैं आपको बता दूं, एस्टिमेटेड मार्जिन आपका पैंतीस हज़ार रुपये। देखो आपको एक Iron Condor को डिप्लॉय करने के लिए पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये के आसपास लगते हैं और उसके बेसिस पे आपने पैंतीस, सॉरी तेईस सौ रुपये कमाए हैं, तो बेसिकली आपने क्रिएट कर लिया लगभग छः से सात परसेंट ऑन योर मार्जिन, ठीक है। पर हम जब भी trading करते हैं कुछ भी, तो उसमें मैं वन इस टू थ्री यूज करता हूँ। वन इस टू थ्री मतलब कि अगर आपके पास लाख रुपए हैं तो उसके वन थर्ड की पोजीशंस क्रिएट करो, जिससे क्या होगा आपका मनी मैनेजमेंट हमेशा चलता रहेगा। तो यहाँ पे मैं वन थर्ड यूज करता हूँ अपना। वन थर्ड का बेसिकली मीनिंग ये हो गया कि अगर आपके पास लाख रुपए हैं तो आप उसका वन थर्ड यूज करते हो, मतलब कि आपने तीस पैंतीस हजार रुपए यूज किए हैं और उसके बेसिस पे पैसे बनाए। पर क्या ये मार्जिन के ऊपर बनाया आपने? नहीं, आपका कैपिटल कितना था? वन लाख। तो अगर मैं काउंट करने पे आऊँ तो मैंने बेसिकली इस वीक में 2.3% ही बनाए हैं, क्योंकि मैं एक लाख के हिसाब से कैलकुलेट कर रहा हूँ। तो सिंपली आपको भी कैलकुलेशन क्या करना चाहिए, एक लाख के हिसाब से। क्लियर है ये बात? और अगर मेरी बात मानोगे, क्योंकि कई लोगों का क्वेश्चन ये होगा कि अरे यार हमने इतनी सारी शिफ्टिंग कर दी है, इसमें तो लगभग 700-800 तो ब्रोकरेज ही चला जाएगा, 700-800 ब्रोकरेज के बाद 200-300 रुपए इधर उधर, तो चार्जेस में ही आधा पैसा चला जाएगा, ये तो आपने क्या ही बता रहे हो आप। पर देखो सिंपल सी बात बता रहा हूँ आपको कि अगर मैं कभी भी trading करना चाहता हूँ थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में, तो मैं हमेशा ये बोलूँगा कि अगर आप ऑप्शन सेलिंग वर्ल्ड में घुस रहे हो तो एटलीस्ट 3 लाख 4 लाख के हिसाब से घुसना। आप सोच रहे हो कि 1 लाख रुपीज है और ऑप्शन सेलिंग में आप एब्सोल्यूट प्रॉफिट ज़्यादा देख पाओगे, that is not possible even by manual and even by algo, that is not possible from one lot, ठीक है। तो आप तीन लॉट, तीन लाख के हिसाब से करो और इसको 3 लॉट के हिसाब से देखो, तो बेसिकली तब आपको समझ आएगा कि हाँ यहाँ पे एब्सोल्यूट प्रॉफिट कुछ बच रहा है। अदरवाइज आपको एक लॉट में एब्सोल्यूट प्रॉफिट बचना मे बी या तो ऑप्शन बाइंग में हो सकता है क्योंकि आप जल्दी जल्दी प्रॉफिट्स बुक कर सकते हो, और या तो जहाँ पे आप एक दो ही ट्रेड करो। बट ऑब्वियसली अगर आप Iron Condor कर रहे हो और आपको थोड़ा सा महंगा Iron Condor, मतलब जिसमें थोड़ी वैल्यू हो, वरना देखो Iron Condor मैं भी बिगनिंग से बेच सकता था जिसमें 1000 रुपये प्रॉफिट और 5000 का लॉस हो और एक बड़ी रेंज मिल जाती है और मार्केट देखो साइडवेज थी। पर मैं चाहता था कि मेरे पास महंगा हो, महंगा होने से क्या होगा कि मैं मार्केट में बना तो रहूं और मुझे प्रॉफिट तो मिले अगर मैं सही हूं, और मार्केट में अगर यहाँ पे क्रैश आ भी जाए, कुछ भी हो जाए और मार्केट गिर गिर जाए, जो मर्जी हो जाए, तो मेरे पास ऐसा लॉस हो जो मैं सह सकूं। जैसे कि अगर यहाँ पे मार्केट सीधे क्रैश भी हो जाती ना, तो मुझे छत्तीस सौ रुपये का लॉस है ऑन 1 लाख, मतलब कि वो 3.5% के ऊपर नहीं जा सकता, सिंपल। पर अगर 3.5% मैं खोने को रेडी हूं तो बेसिकली सिमिलर 3% मैं अगले वीक कमाने के लिए भी रेडी रहूं, दैट इज माई मोटिव। वरना आयरन कॉन्डोर्स लोग जब आप बनाते हो तो वहां पे आपका 1000 रुपए का प्रॉफिट होता है, 5000 का लॉस होता है। जब आप उसको क्रिएट करोगे ना और आप एक भी बार गलत हो गए तो आपके 5000 रुपए चले जाएंगे और आप हजार हजार आपको 5 बार कमाने पड़ेंगे। मुझे यहाँ पे अगर मैं इसमें सीधे मार्केट क्रैश हो भी जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो मुझे यहाँ पे एक ही ट्रेड लगेगी वापस से सही, जिसमें मैं अपना Iron Condor से पैसे कमा लूंगा और मुझे वो दुखेगा नहीं, ठीक है। तो ये एक गैप है एक महंगे प्रीमियम के Iron Condor में और एक बिल्कुल सेफ बनाने के चक्कर में। तो आप देखो हेज बाई कर रखा है तो सेफ तो आपने ऑलरेडी कर रखा है, बस आपको ये देखना है कि आप अपने कैपिटल का कितना क्या बचाना चाहते हो और कितना यहाँ पे कमाना चाहते हो। मैं बचाने पे देख रहा हूँ कि मैं तीन साढ़े तीन परसेंट यहाँ पे खोने को रेडी। आप intraday में 1 लाख से ट्रेड करोगे यार तो नॉर्मली 2% आप देने को रेडी हो जाते हो। तो आप यहाँ पे वीकली ट्रेड कर रहे हो तो यहाँ पे आपको तीन साढ़े तीन परसेंट का एक बफर रखना पड़ेगा और दैट इज हेज्ड, मतलब इससे ज्यादा जा नहीं सकता चाहे मार्केट क्रैश हो जो मर्जी हो, ठीक है।
अब यहाँ पे अगर प्रॉफिट की बात करें तो कमाते टाइम भी आपको 2.5 परसेंट थ्री परसेंट मिल सकता है आराम से, जिससे आप एक ही वीक में उसको कमा के वापस ले आओगे। बट नॉर्मल एक फ्लैट Iron Condor में जहाँ पे आप सेफ्टी को ज़्यादा मैटर कर रहे हो कि अरे यार दूर रहेगा, मेरे को ज़्यादा चेंजेस नहीं करने, ब्रोकरेज के पीछे भाग रहे हो, तो आप फिर कभी भी उसको जल्दी से बैक नहीं ला पाओगे उस लॉस को जो यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ब्रोकरेज को आप अगर चार्जेस को बचाना चाहते हो इस जगह पे, तो आप सिंपली आपको एक से दो लॉट, दो से तीन लॉट, तीन से चार लॉट पे जाना पड़ेगा, क्योंकि हम पर ऑर्डर बेसिस यहाँ पे गेम कर रहे हैं। मैं इसको काउंट भी कर लूंगा ना, तो यहाँ पे लगभग बीस ऑर्डर गए होंगे और इन बीस ऑर्डर से आपको लगभग हज़ार से बारह सौ रुपये देने पड़ जाएंगे। तो वो बारह सौ रुपये बेसिकली आप छः हज़ार आठ हज़ार के प्रॉफिट पे दो ना, तो आपको फील नहीं होगा। यू जस्ट गो विद कि आप अगर फिफ्टीन से ट्वेंटी परसेंट अपने चार्जेस में जाता है, साल भर का आपका प्रॉफिट लाख कमाए और आपके पास लगभग अस्सी हज़ार भी बच रहा है ना, तो आपने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। ओके, तो डोंट बी इनटू लाइक कि अरे यार मैं इसका क्या करूंगा, ब्रोकरेज क्या होगा, आप अपने लॉट साइज बढ़ा दो। क्लियर है? तो आई होप कि यहाँ पे थोड़ा मैंने डिटेल में समझाया और थोड़ा लंबा वीडियो है, बट ट्राई करना कि एक से दो बार देखना, क्योंकि डिटेलिंग छुपी हुई है इस प्राइस एक्शन के हिसाब से अपने Iron Condor को चेंज करने में। तो that is because of shifting, और शिफ्टिंग कई बार हो सकती है, पूरा वीक पड़ा हुआ है, पांच दिन में मार्केट कितनी भी बार घूम सकते हो और आपको कितनी भी बार वहां पे वन इज टू टू का Iron Condor क्रिएट करना है, that is the base line. Create. तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, और ये थोड़ा आ, क्या बोलते हैं पढ़ाई लिखाई वाला कंटेंट है तो लोगों को हमेशा स्ट्रेटजी पसंद आती है, थोड़ा सा इन्हें भी देखो, इससे आपकी trading सुधरेगी, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, और अगर यूट्यूब पे अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया Theta Gainers को तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Tata bye bye and thank you. One more thing, अगर आप Theta Gainers के टेलीग्राम पे नहीं हो तो आप टेलीग्राम पे Theta Gainers सर्च करो, वहाँ पे डेली बेसिस पे आपको intraday के अपडेट्स लाइव में मिलते रहेंगे। Tata bye bye and thank you.